जब पंधेरा हो जंगल में शेर खान घुमता है उसके हुराने की ताहड मोगी जुमता है यह है जांगो बोग यही है जांगो बोग यही है जांगो बोग पागीरा और बलू अपने कर्दब दिखाए यह है जांगो बोग यही है जांगो बोग यही है जांगो बोग आज तेरा कीमा बना कर रहूंगा बचाओ! देखो एक शेर पल भर में कैसे बुड़ा बिल्ला बन गया माशा ने तक जादू कर दिया चल अब यहां से फुटले बिल्ले वरना तेरी चटनी बना दोंगी माशा ने क्या किया माशा शेर खान की कहानी खत्म मैं माशा आज से जंगल की रानी हूं तुम सब की नई लीडर बन गई मैं माशा ने शेर खान को बिल्ले में बदल दिया मतलब उसकी आवाज भी के बिल्ले जैसी थी हाँ क्या शेर खान बिल्ला बन गया क्या बक्वास है कितने मजा क्या हो तुमें की इन बंदरों को क्या हो गया हमारे घर में क्यों तबाही मचा रहे हैं बंद करो ये सब बंदरों हामोश बल्लू ये मेरा जंगल है जो मन करेगा हम वही करेंगे तुम्हें पता नहीं मैं तुम्हारी रानी हो और तुम मेरी जंटा जंगल नहीं तुम किसी गतर की रानी हो माशा इन पर नज़ा लखना ये बगावत कर सकते हैं अगर शक हो तो ने गंजा कर देना क्या करें इस बंदर्यक्या सबसे पहले तो हमें शेर खान से मिलना होगा ये इसे क्या हो गया मेरे आका तफा हो जाओ और अकिला छोड़ा मुझे मैं किसी का आका नहीं हूँ अब मैं किसके दम पर दूसरों पर धोज जबाऊंगा लिकी सच कह रही है शेर खान तो सच में बिल्ला बन गया उसकी आवाज अजीब हो गई है पर ये बिल्ला नहीं बन गया मोगली शेर खान का बस गला खराब हो गया है अभी ठीक कैसे होगा अब गले का उपाय एक चलकर माशर को बताते हैं जलती जलो और जंगल की नहीं के लिए ये नचीजज गीधर खा संदेश संदेश लाया है गीधर झाया है जो आया है उसे मेरे पास भीज़ दो जो आया है उसे खुजो खुजो उसे जो आया है खुजो जी सिव आया है जंगल की नए खुबसूरत रानी अपनी ताकत को मेरे दिमाग के साथ मिला दीजिए फिर देखना हम जंगल का इतिहास बदल देंगे इंसानी बच्चा और मोटु भालू शेरक लिया यह काम आप मुझे करने दीजिए उन लल्लूों को पकड़ने में माहिर हूं तुम ऐसा करना क्यों चाहते हो मैं आपकी सेवा करना चाहता हूं रानी साहिबा आपकी महां ताकत के सामने वो शेर खान एक मामूली विल्ला है बहुत खुब किसी को तो यह पता चला साथ जाओ और उस इंसानी बच्चे और भालू को ले आओ बड़ा जहता था बहुत शेहर निकला थोड़ा सा शेर खान के लिए भी छोड़ देना हाँ इसमें हो जाएगा देखो बलू मैंने गुलायल बनाई है उन शेयतान बंदोर से निपटने के लिए काम आएगी अब चलो शेर खान के पास चलते हैं अब मेरा क्या होगा मेरा इस जंगल में कोई अपना नहीं रहा तबाकी घबराओ मत हम जल्द ही भूगलिंग इसकी सेजा तुझे जरूर मिलेगी धुकेबास बंद करो इसका चलो रानी माशा के दुआर यह रहे आपकी कहती रानी साहिबा वादे के मुताबिक बहुत खुब तुम बड़े काम के हो गीदर दिल जीत लिया तुमने और रानी तुम्हारे इस काम का इनाम देगी आज से तुम रानी माशा के सलहाकार एक से एक सला दूंगा आपको रानी साहिबा तो मोगली के बच्चे अब मुझ पर लगाम कैसे लगाएगा हाँ सही कहां मैं तो कैदू पर शेर खान आजाद है और देखना वो अपना बदला लेने ज़रूर आएगा लिकिन चहाओ तो तुम उसे पहले रोख सकती हो उसके पास जाओ और उसे जंगल से बहार निकाल दो ताकि सब तुम्हे अपनी रानी मान सके रानी को क्या करना है ये मामूली इंसा नहीं बताएगा मेरा सिंहा संलाव मैं आप ही जाओंगी फिलहाल इन दोनों को आराम करने दो डाल दो इने जेल में और तुम दोनों यही पर निगरानी रखना ताकि ये भागने की जुरत ना करें हुआ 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 है यहां से वक्त पर निकल कर शेर खान तक कैसे पहुंचेंगे टेंशन मतलो बलू मैंने सोच लिया है एक टेस्तिया मेरे पास भी है अगर चाहो तो तुम ले सकते हो औहो यह तब भारेनी जा रहा है का शेद बड़ा होता तो यह तुम खा पाते हो हुआ हो बहुत अच्छे मोगली मिल बाट कर खाना हाँ बुलू शेर खान की गुफा में मिलते हैं मैं वहाँ जल्दी से शहर लेकर पहुशता हूँ जल्दी आओ मोगली रानी माशा एक बार फिर तुमसे लड़ना चाहती है अगर तुम्हारे तो जंगल छोड़ कर जाना होगा मैं नहीं मानता शेर खान लड़ने से मना कर रहा है और जंगल छोड़ के जा रहा है रानी माशा की जैहों येए इंसानी बच्चे खुशाब रुको शेर खान माशा के पास कोई महान शक्ती नहीं है तुम्हारा गला खराब हो गया है हाथ तो क्या कह रही थी बंदरिया मुझे जाने दो बना मैं फिर से तुम्हें बिला बना दूंगी पोगली बलू मेरी बात तो सुनो मुझे अपना सलाकार रख लो मजा आएगा नहीं हमें तो हैसे ही मजा आ रहा है क्यों न तुम खुद को शेर खान से बचने के सला दे दो काम आएगे तुमारे लिए क्यों प्रुट्रो खोली होगारा गी टार बचारा फोला जीदर